नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों 14 जुलाई को लॉन्च हुआ chandrayaan 3 बहुत तेजी से अपने गंतव्य की ओर बढ़ रहा है। अब इसने पृथ्वी की कक्षा की सारी परिक्रमा पूरी करने के बाद चांद की ओर बढ़ चला है। दोस्तों बता दें कि ये पृथ्वी से निकलने के बाद चांद की कक्षा में इसको स्थापित करना सबसे ज्यादा कठिन और अहम पल रहने वाला है, जो कि आज शाम यानी कि 5 अगस्त को शाम को 7 बजे इसको इंजेक्शन कराया जाएगा चंद्रमा की कक्षा में। तो दोस्तों बता दें कि इस मिशन की सफलता इस पर निर्भर करती है कि अंतरिक्ष यान को यानी कि चंद्रयान को चंद्रमा की कक्षा में किस तरीके से प्रवेश कराया जाता है। इसे बेहद सावधानीपूर्ण और पूरी तरह से प्लान्ड स्टेप में स्पेसक्राफ्ट की रफ्तार को कम करके किया जाता है, ताकि चंद्रमा का जो ग्रेविटेशनल फोर्स का जो एरिया है उसे स्थिर करके चंद्रमा कक्षा
या फिर luner orbit में खींच सके।
अगर chandrayaan 3 चंद्रमा के ग्रेविटेशनल फोर्स की पकड़ में आने में विफल रहता है तो इसके परिणाम निराश करने वाले हो सकते हैं। स्पेसक्राफ्ट पृथ्वी के जो ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण चंद्रमा से दूर जा सकता है या उसकी सतह से भी टकरा सकता है। अगर चंद्रयान दूर चला गया तो यह पृथ्वी के चारों ओर एक अंडाकार क्षेत्र में प्रवेश कर जाएगा। इस अंडाकार पथ पर स्पेसक्राफ्ट पृथ्वी के निकटतम बिंदु और उसके सबसे दूर वाले बिंदु के बीच परिक्रमा करता हुआ दिखाई देगा। अगर chandrayaan 3 चंद्रमा की सतह से बहुत करीब परिक्रमा करता है तो चंद्रमा का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है इसका दुर्घटनाग्रस्त होने का कारण बन सकता है। और यह अगर चंद्रमा से बहुत दूर हुई तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल इसको खींच लेगा और इसे जो है चंद्रमा से बहुत दूरी पर फेंक देगा। पृथ्वी के जो ग्रेविटेशनल फोर्स के बिना सैटेलाइट अंतरिक्ष में तैरती रह जाएगी और ऐसी स्थिति में इसरो अंतरिक्ष यान पर दोबारा नियंत्रण हासिल करने और इसे पृथ्वी पर वापस लाने का प्रयास करेगी। पृथ्वी से चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश का चरण जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें सटीक गणना और सही समय का सबसे ज्यादा योगदान है। कोई भी गलत अनुमान chandrayaan 3 के अंतरिक्ष में गुम होने या पृथ्वी या चंद्रमा से टकराने का कारण बन सकता है। अगर यह अंतरिक्ष में गुम हुआ तो मिशन को फेल घोषित कर दिया जाएगा, क्योंकि इसे दोबारा चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश कराने के लिए पर्याप्त ईंधन चंद्रयान में नहीं होगा। तो इसीलिए आज शाम 7 बजे का समय बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है चंद्रयान के लिए। 7 बजे जैसे ही ये चंद्रमा की कक्षा में अगर ठीक प्रकार से स्थापित कर दिया जाता है तो ये चंद्रमा के उसी प्रकार से चक्कर काटेगा जिस प्रकार से पृथ्वी के चक्कर काटने के बाद ये बाहर निकला था। और उसके बाद लगभग 23 अगस्त को चंद्रमा के दक्षिणी छोर पर सॉफ्ट लैंडिंग अगर कर ली जाती है chandrayaan 3 के द्वारा, तो फिर ऐसा करने वाला भारत दुनिया का चौथा देश बन जाएगा। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।